हेलो साथियों, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका दोस्त वाईडी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। ये महत्वपूर्ण क्लास जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए बताएं, आप सब लोग बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, उम्मीद कर रहा हूं। घर वालों की उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश कर रहे होंगे। हमारी ये सीरीज है और धन्यवाद कीजिए कार्तिक सर का जिन्होंने ये सीरीज कंटिन्यू की हुई है। इस सीरीज में हम सब आपका सहयोग कर रहे हैं, नए नए प्रश्नों का समावेशन हम कर रहे हैं, नए नए प्रश्नों को हम यहाँ रख रहे हैं, अच्छे लेवल के प्रश्न रख रहे हैं, पर पिछली परीक्षाओं में पूछे गए सवाल हैं। ये इतने सवाल कर लेंगे हम कि आने वाली परीक्षा आपको बहुत एक बाएं हाथ का खेल सा लगेगी कि सभी सवाल जो DSSSB और KVS, PGT, TGT में जो सवाल पूछे जाते हैं वो सभी स्तर के सवाल हम कर रहे हैं। और उम्मीद कर रहा हूँ ये सीरीज आपको बेहद पसंद आ रही होगी। यदि पसंद आ रही है तो क्लास को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये आपका काम है, बाकी का काम हमारा है। चलिए आपको कैसे और किस तरह से चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाए इस पर हम विचार करेंगे। आपका काम है कि आप क्लास को लाइक करें, शेयर करें। चलिए साथियों, क्लास को यदि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तक पहुंचाएंगे तो इसमें आपका भी और हमारा भी फ़ायदा है। आपका ये फ़ायदा है कि मैं इस क्लास को कंटिन्यू किए हुए रहूँगा और हमारा ये फ़ायदा है कि हम थोड़ा बहुत मोटिवेट होकर के आपके लिए निरंतर कार्य करने के लिए प्रेरित रहेंगे। चलिए साथियों, आज की कक्षा की हम शुरुआत करते हैं। बेहतरीन सी शानदार सी क्लास है। हमारी कामयाबी सीरीज में हमने बहुत सारी क्लासें कर ली हैं और बहुत सारी क्लासें बाकी हैं। इन सभी पर हम डिटेल से चर्चा कर रहे हैं, वार्ता कर रहे हैं। मैं साथियों आपकी कक्षा में हमेशा निवेदन करता हूं कि ये जो हमारा चैनल है ये स्पेशली ओनली फॉर स्टूडेंट यानी विद्यार्थियों के हितों को ध्यान में रख कर रख कर के बनाया गया चैनल है। इस चैनल पर सभी विद्यार्थियों के हितों का विशेष रूप से ध्यान रखा गया है। इसी आधार पर हमने यहाँ जो जो भी कोर्स लॉन्च कर रखे हैं उन कोर्स की जो प्राइस है वो बहुत ही नॉमिनल यानी नाममात्र की प्राइस में हमने कोर्स आपके लिए अवेलेबल कराए हैं। तो आप सब जाइए, जुड़िए चैनल से और आप जो है प्ले स्टोर से हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए और वहाँ पर जा कर के हमारा कोर्स खरीद सकते हैं। आपका निश्चित रूप से वहाँ से कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है। तो देर मत कीजिए, जल्दी से जाइए और कोर्स खरीदिए। आज की कक्षा का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर रहा। बेहद शानदार सुंदर सवाल है। गीता डैश खाली स्थान है और है वाक्य के रिक्त स्थान को प्रेरणार्थक क्रिया से पूर्ण करें। बहुत गजब की बात यह है, प्रेरणार्थक क्रिया से पूर्ण करें। ये देखिए यहाँ पर रेखांकित करिए इस बात को। प्रेरणार्थक क्या चीज है? जिस क्रिया से प्रेरणा दी जाए या प्रेरणा का अनुभव हो उसको प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। आज्ञा दी जाए, क्या दी जाए? आज्ञा। और ध्यान रखना, प्रेरणा मिले उसको, यानी किसी से कार्य करवाया जाता है। ध्यान रखना, कार्य करवाया जाता है उसे प्रेरणा कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, लिखती है, लिखती है तो स्वयं ही लिखती है, तो भैया ये तो प्रेरणार्थक क्रिया कैसे हुई? सोती है, स्वयं ही सोती है, क्रिया तो है लिखना, लेकिन कैसी क्रिया है? ये सकर्मक क्रिया है। कैसी क्रिया है? सकर्मक क्रिया है। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, एक सकर्मक और एक अकर्मक। तो ये सकर्मक क्रिया है, लिखती है, क्या लिखती है? पत्र लिखती है, पुस्तक लिखती है, नॉवल लिखती है, कुछ तो लिखती होगी। सोती है, ये अकर्मक क्रिया है, क्रम क्रिया तो है लेकिन अकर्मक क्रिया है। जगाती है, बिल्कुल ये दूसरे से काम करवा रही है तो जगाती है, ध्यान रखना, जगाती है, ये प्रेरणार्थक क्रिया है, जगाती है। और जागती, जागने का काम तो स्वयं ही कर रही है, तो ये भी प्रेरणार्थक क्रिया नहीं है। याद रखिएगा, इसका उत्तर जो बनेगा आपका उत्तर तीन, मेरे हिसाब से ठीक ठीक उत्तर बैठ रहा है। क्लियर है साथियों? बहुत सारे उदाहरण हम देख रहे हैं, बहुत सारे प्रश्न हम देख रहे हैं। ये इस तरह के ज़्यादा लेवल प्रश्नों का नहीं होता है, आप घबराए नहीं। परीक्षा में जो सवाल पूछे जाते हैं ये पूछे गए सवाल ही हैं, इसलिए आपसे निवेदन करता हूं कि जो क्लासें हम कर रहे हैं उन क्लासों को यदि आप कंटिन्यू देख के जा रहे हैं और पूरी सीरीज को आप कंटिन्यू देख रहे हैं तो निश्चित तौर पर आपका हिंदी का एक भी सिंगल क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, इतना मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ। चले, वाक्य के रिक्त स्थान के लिए उचित कारक है। क्या उचित कारक है? कारक आप जानते हैं साथियों, कारकों की संख्या आठ होती है। कितनी होती है? आठ होती है। कारकों की संख्या कितनी होती है? आठ होती है। और मैं आपको बता दूं, मैं जो पेन है इसका कलर चेंज कर देता हूं। कारकों की संख्या आठ होती है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, इस तरह से आठ कारक होते हैं। यहां पर गौर कीजिएगा, सोहन ने घड़े, अब देखो घड़े और खालिस्तान पानी निकाला, तो निकाला है तो बाहर निकाला है, तो घड़े पर पानी बाहर निकाला नहीं, घड़े पर थोड़ी, घड़े के ऊपर पानी बाहर थोड़ी निकाला, घड़े से पानी निकाला, यानी ये अपादान कारक का बोध करा रहा है। देखो अलग होने के भाव का बोध कौन कराता है? अलग होने के, अलग होने के भाव का बोध कौन कराता है? होने के भाव का बोध या भाव में कौन सा कारक प्रयुक्त होता है? अपादान कारक। अपादान कारक याद रखना, अपादान कारक का जो कारक चिन्ह होता है वो से होता है। क्या होता है? से होता है। और ऐसे ही आपका करण जो होता है, करण कारक का भी जो चिन्ह होता है वो भी से होता है, ध्यान रखना। लेकिन ये करण, ये के द्वारा वाला आ, से है और ये से अलग होने के भाव में प्रयुक्त होता है, तो ध्यान रखना ये अपादान है यहाँ पर।
को कर्म के साथ आता है, कर्म के साथ आता है और में अधिकरण में आता है। किसमें आता है? अधिकरण में आता है। तो ये बात तो आप जानते होंगे, इसलिए इसका सही आंसर क्या बनेगा? Option B is correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट अगला सवाल देखें। बीता हुआ दिन लौट कर नहीं आता, वाक्य के लिए वाक्य के रेखांकित अंश को किस शब्द से प्रतिस्थापित किया जा सकता है? बहुत गजब का सवाल है। बीता हुआ दिन यानी जो चला गया है, वो चले जाने को हम कहते हैं आ, पुरानी बातें, आप या यूँ कह सकते हैं अतीत की बातें। तो आगामी तो आने वाला होता है, आगामी तो क्या होता है? आने वाला। आगामी आने वाले समय को कहते हैं, आने वाले को, आने वाले समय को कहा जाता है आगामी। यस और नो? यस। और यहाँ पर प्राचीन, ये पुराना हो गया, तो पुराने की बात नहीं है, लौट कर बीता हुआ दिन यानी कल की बातें हैं। तो ये ध्यान से सुनिएगा, अतीत यानी बीता हुआ, अतीत यानी बीता हुआ, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर बनेगा ऑप्शन तीन बनेगा। अर्वाचीन, एक होता है प्राचीन, एक होता है अर्वाचीन, इसका मतलब होता है नूतन। क्या होता है? नूतन। तो ध्यान रखिएगा साथियों, इसका सही आंसर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन तीन इज करेक्ट आंसर. ओके, बहुत बढ़िया। देखो समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है चीजें, बहुत अच्छे से आप करते हुए चलें। मैं आपको तीन सेकंड का समय भी दे सकता हूं, लेकिन ये होता है लाइव में। अभी यहाँ पर तो आप सीधे सीधे मेरे प्रश्नों को देखते जाएं और मेरे उत्तरों को भी देखते जाएं, ताकि आपको ये सारी चीज़ें हैं क्लियर होती चले। देखो सारे विकल्पों पर चर्चा करना बहुत अच्छा होता है, ताकि आपकी जो व्याकरण की समझ है वो बहुत अच्छे से डेवलप हो जाए, बहुत बढ़िया से डेवलप हो जाए। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए, ठीक ठीक न्याय होना आवश्यक है। वाक्य के रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित, देखो ये वाक्य के रेखांकित अंश को प्रति, प्रतिस्थापित कीजिए, खाली स्थान भरिए, रिक्त स्थान भरिए, ये सवाल सबसे ज्यादा पूछे जा रहे हैं। रेखांकन किसको करना है, ये देखो रेखांकन, ठीक ठीक न्याय, उचित न्याय होना यानी सही सही फैसला होना, बात ये है। और इनमें से कौन सा जो है वो लोकोक्ति ऐसा बता रही है कि वो जो ठीक ठीक न्याय होने के लिए जो सही सटीक बैठ रही है। दाल में नमक, सच में झूठ नहीं, सच में झूठ है हो जाए तो फिर वो ठीक ठीक न्याय कैसे हो सकता है। दूल्हा को पत्तल नहीं, बजनिए को थाल नहीं, ये भी ठीक बात नहीं है। आ, पानी का पानी, पानी का दूध नहीं, पानी का दूध कैसे भैया, फिर वो न्याय कहाँ हुआ? पानी की जगह अगर दूध आप दूध को साबित कर रहे हैं और दूध की जगह पानी को साबित कर रहे हैं तो फिर न्याय कैसे हुआ? लेकिन ये सही उत्तर है इसका कि दूध का दूध और पानी का पानी नहीं होता है। जब कहीं झगड़ा होता है तो लोग कहते हैं कि चलो उसको आने दो, फिर अभी बात का पता चल जाएगा और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मतलब वो आदमी जो यहाँ मौजूद था उसने आपकी बातें सुनी हैं और उसके सामने क्या बातचीत आपने की है, अगर ठीक ठीक बात होगी तो वो आदमी आपको समझ जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर ऑप्शन चार करेक्ट आंसर। ओके, ठीक है।
बढ़िया, समझना थोड़ा सा। आगे बढ़ते हैं। निरुपाय का सही संधि विच्छेद क्या है? निरुपाय का सही संधि विच्छेद क्या है वो समझिएगा। किसका दोस्तों? निरुपाय का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसमें एक बात गौर कर लें आप, इसमें एक तो है नि और एक है उपाय। एक तो है नि और एक है उपाय। और ये जो नि है ये मैंने आपको बता रखा है, इसमें जो है विसर्ग संधि है। पहली बात कौन सी संधि है? विसर्ग संधि है। ये बहुत गजब की बातों में से एक है। विसर्ग संधि हुई है निरुपाय में। और सुने, ये जो है इसका एक नियम है कि यदि ए और आ को छोड़कर को छोड़कर किसी के साथ में विसर्ग हो, यानी ई ई के साथ में विसर्ग हो, उ उ के साथ में विसर्ग हो, और सामने कोई आ, स्वर आया हो या सामने कोई घोष आया हो, क्या आया हो? घोष आया हो, तो ये जो विसर्ग है ये अर्धाक्षर र में परिवर्तित हो जाता है। अब यहाँ पर देखना, मैं करके दिखाता हूँ। नी और ये विसर्ग और ये है उपाय और ये क्या है? उपाय। अब देखो, नी का तो नहीं रहा और नी के साथ में विसर्ग आया है तो ये आधे र में बदल जाएगा, लेकिन सामने कौन है? उ है, और उ होने के कारण इसमें रू की मात्रा लग जाएगी और पाए का पाए लिखा जाएगा। तो शब्द क्या बना? निरुपाय शब्द बना। निरुपाय शब्द का जो संधि विच्छेद होगा नी धन उपाय, इसका option B is correct answer. Okay, नी बड़ा नहीं होता है, ये नी छोटा है लेकिन साथ में विसर्ग नहीं है इसलिए गलत हुआ, और ये नी बड़ा नहीं होता है, ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है, क्लियर। तो इसलिए इसका उत्तर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन बी, यानी दो सही उत्तर है। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए, हार मान लेना बहादुरी नहीं है। वाक्य के रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सही मुहावरा कौन सा है? मुहावरा बताना है। देखो लास्ट में जिसके ना होता है वो मुहावरा होता है। एक बात को समझ लेना, नौ दो ग्यारह होना, आंख का तारा होना, इस प्र, इस प्रकार आप बहुत सारे मुहावरे देखेंगे तो उनके लास्ट में आपको ना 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 देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिएगा, हाथ मारना, हथेली खुजलाना, हथियार डाल देना, हवाई किले बनाना, ये सब के सब हैं तो मुहावरे, लेकिन हार मान लेने के लिए जो सही मुहावरा है वो है हथियार डाल देना। हथियार हथियार डाल देने का मतलब होता है कि समर्पित कर देना, आत्मसमर्पण कर देना, हार मान लेना आप कह सकते हैं। हाथ मारना, कोशिश करना, क्या होता है? कोशिश करना, हाथ मारना, कोशिश करना। हथेली खुजलाना आप यूं कह सकते हैं रिश्वत के या फिर जो धन के लिए लालसा की जाती है उसके लिए प्रयुक्त होता है। हवाई के लिए बनाना, मन की सोच, मन की बड़ी सोच, या फिर हवाई के हवाई किले का मतलब होता है मन ही मन बड़ी बड़ी चीजें सोचना। ठीक है, चलिए, हथियार डाल देना इसका सही आंसर है। क्लियर है। अगला, यह तो बिल्कुल झूठ है। वाक्य के रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त मुहावरा कौन सा है? बिल्कुल झूठ के लिए यहाँ पर शब्द आएगा सफेद झूठ है। ये कैसा झूठ है? सफेद झूठ है, यानी एकदम झूठ है। तो इसके लिए सही आंसर जो बनेगा ऑप्शन ए। लाल झूठ नहीं सुना होगा, पीला झूठ नहीं सुना होगा, काला झूठ, ये काला झूठ भी नहीं होता है, ये क्या होता है? सफेद झूठ है। जो बात बिल्कुल ही झूठी हो, साफ साफ दिख रही हो कि ये झूठ है, तो वो सफेद झूठ कहलाती है। उसको हम लोकोक्तियों में लेते हैं कि आप सफेद झूठ बोल रहे हैं। अगला देखिएगा, वाक्य के रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द है स्नेहा को वाद्य संगीत से क्या है? स्नेह है क्या? स्नेह का मतलब प्रेम है क्या? नहीं, वाद्य संगीत से प्रेम नहीं है, कोई प्राणी थोड़ी है इससे प्रेम हो जाएगा। आसक्ति, आसक्ति तो कोई देवता होता तो देवता में होता है या देवी देवताओं में होता है। प्रेम ये साफ सुथरा लिखा हुआ अनुराग है, लगाव है, तो इसका जो सही आंसर बनेगा वो अनुराग होगा। क्या होगा? अनुराग है। तो याद रखना इसका answer option D is correct answer. Okay, बहुत बढ़िया। देखो कितने शानदार, कितने प्यारे सवाल आ रहे हैं। वाक्य के रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द है कौन सा है? स्नेहा को वाद्य संगीत से अनुराग है, लगाव है। ठीक है, अगला देखिए, संवाद का सही संधि विच्छेद क्या है? बहुत गजब का सवाल है। संवाद का सही संधि विच्छेद ये एक तो आपको पता होना चाहिए, व्यंजन संधि में आता है। कौन सी संधि में आता है? व्यंजन संधि का उदाहरण है। और व्यंजन संधि में होता क्या है वो सुन लीजिएगा सब। इसका सही संधि विच्छेद होता है सम और धनवाद। इसका सही संधि विच्छेद होता है सम, सम के आगे जो मैं है वो हलंत युक्त होता है। और इसमें बता दूं कि सम उपसर्ग के बाद में कोई घोष आता है, कोई घोष आता है, ये वाह है ना, ये घोष है, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि कोई अंतस्थ आता है, अंतस्थ आता है, ये अंतस्थ वर्ण है। आपको बता दूं मैं, य र ल व ये अंतस्थ वर्ण होते हैं, य र ल और व ये क्या होते हैं? अंतस्थ वर्ण होते हैं। और इनमें से कोई एक आए तो जो है मैं, मैं किस में बदल जाता है? ये मैं आपका अनुस्वार में बदल जाता है। इसमें बदल जाएगा दोस्त, अनुस्वार में बदल जाएगा। और अनुस्वार का जो चिन्ह होता है वो इस प्रकार से होता है, आप जानते हैं। यस और नो? यस। अब समझिएगा, तो ये से का तो से रह गया, इस मैं का क्या बना दोगे? अनुस्वार बना दोगे, और वाद का वाद लिख दोगे, और सही उत्तर क्या बना? संवाद। तो ध्यान दें, ऐसा कौन सा विकल्प आपका कह रहा है? सम है और वाद है, लेकिन इसके नीचे हलंत नहीं है, हलंत होता तो ये सही हो जाता, अभी गलत है। सन न है तो ये बिल्कुल गलत है। सम और वाद ऑप्शन तीन इज करेक्ट आंसर, और ये सन वैसे ही गलत है। आपका सही उत्तर क्या बनेगा? ऑप्शन तीन।
बोलो हाँ कि ना? ये समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बात? बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी साथियों। चले ओके, अगला सवाल देखिए। भोला कुछ नहीं जानता है, वाक्य के रेखांकित अंश को किस शब्द से प्रतिस्थापित किया जा सकता है? ये प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित, रेखांकित, रेखांकित, ये सब, ये चीजें जो है वो आपको बहुत अच्छे से आपके दिलो दिमाग में घर कर गई होंगी। कुछ नहीं जानता, जो कुछ नहीं जानता, देखो जो सब कुछ जानता है उसे कहते हैं सर्वज्ञ। जो सब कुछ जानता है उसे क्या कहते हैं? सर्वज्ञ। सर्व यानी सब, और ज्ञ का मतलब जानकार या बोध या ज्ञान या ज्ञान। ठीक है, बात समझ लेना। सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ, जो कुछ नहीं जानता उसे कहते हैं अज्ञ। क्या कहते हैं? अज्ञ। अ यानी नहीं और ज्ञ का मतलब ज्ञान। जिसको कोई चीज का ज्ञान नहीं है वो है अज्ञ। तो याद रखना दोस्तों, जो है आपका इसका सही आंसर बनेगा बहुज्ञ। जो बहुत कुछ जानता है उसको बहुज्ञ कहते हैं। अल्पज्ञ जो थोड़ा जानता है, जानता है लेकिन थोड़ा जानता है, उसे कहते हैं अल्पज्ञ। सर्वज्ञ जो सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। अज्ञ जो कुछ भी नहीं जानता उसको अज्ञ कहते हैं। क्लियर है? यस और नो? यस। अगला देखिएगा, पदक्रम की दृष्टि से कौन सा वाक्य सही है? पदक्रम की दृष्टि से विनम्र व्यक्ति, पदक्रम की दृष्टि से वाक्य का क्रम देखना है, पदों को देखना है। विनम्र व्यक्ति बोलता कम है, ये देखो कम है ना, ये क्रिया विशेषण है। क्या है? क्रिया विशेषण है। और ये क्रिया विशेषण जो होते हैं ये क्रिया से पहले प्रयुक्त होते हैं लगभग। तो कम बोलता है यहाँ पर पहले तो विशेष प्रयुक्त हो गया, लेकिन ये देखिए जो करता है वो बाद में आया है, कर्ता पहले आना चाहिए भैया, कर्ता पहले आना चाहिए। व्यक्ति विनम्र, देखो ये व्यक्ति के आगे जो विशेषण लगा है इसका, ये गलत बात है। विनम्र व्यक्ति होता, क्या होता? और विनम्र व्यक्ति होता तो बात ठीक थी, तो बात यहाँ पर भी ठीक थी। विनम्र व्यक्ति कम बोलता है, बिल्कुल ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। इसका सही उत्तर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन चार, यानी विनम्र व्यक्ति कम बोलता है। हाँ, ज्यादा बोलने वाले व्यक्ति विनम्र नहीं होते। जो व्यक्ति कम बोलते हैं वो वास्तविक रूप से क्या होते हैं? विनम्र होते हैं। क्लियर है? अगला सवाल देखें, वाक्य के रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द क्या है? पत्र का उत्तर शीघ्र देने वाला। जो पत्र है उसका उत्तर जल्दी से कोई दे दे, आपके पास में कोई लेटर आया और उसका आप जल्दी से आंसर कर दें, देने की क्या की जाती है, क्या करें आप? पत्र का उत्तर शीघ्र देने की उदारता करें। उदार क्यों, आप गरीब हो? नहीं। उदार आपको दया दिखानी है? नहीं। कृपा दिखानी है? नहीं। दया दिखानी है? नहीं। अनुकंपा का मतलब आप कष्ट करें, आपको ध्यान रखना चाहिए। आप पत्र का जल्दी से आंसर करें तो इसका सही उत्तर क्या होगा? अनुकंपा करें, अनुकंपा करें। ध्यान रखना, उदारता करें, कृपा करें, देने की कृपा करें। हाँ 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 हाँ, अनुकंपा नहीं होगा। क्या नहीं होगा? अनुकंपा नहीं होगा। इसका सही आंसर, माफी चाहता हूं साथियों, इसका सही आंसर जो बनेगा वो बनेगा कृपा। पत्र का उत्तर शीघ्र देने की कृपा करें, कृपा करें, इसका option B is correct answer. Okay, माफी चाहता हूं, डी नहीं है, अनुकंपा नहीं है। अनुकंपा तो कोई देवता करते हैं आपके ऊपर। जब आप कोई कार्यक्रम करते हो तो लिखते हो कि ईश्वर की अनुकंपा से हमारा इस, इस भर्ती में सिलेक्शन हो गया, या ईश्वर की अनुकंपा से हम हमारे घर पर इस कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं, तो वो वहाँ पर अनुकंपा शब्द का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर कृपा होगा। ठीक है, अगला सवाल, वाक्य के रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द है। मन में टकराहट, युद्ध, द्वंद्व उत्पन्न होने पर निर्णय करना कठिन होता है। संघर्ष, संघर्ष प्रैक्टिकल होता है, टकराहट नहीं होती है। टकराहट तो एक मन में ही मन में किसकी होगी? युद्ध नहीं, युद्ध प्रैक्टिकल होता है, आप यूं कह सकते हैं कि भौतिक रूप में होता है। द्वंद्व सही बात है, द्वंद्व अंदर ही अंदर जब दो चीज, दो ख्याल जब एक साथ क्रिएट होते हैं, दो ख्याल एक साथ उत्पन्न होते हैं, तो दो जो विचार हैं आपस में, आपस में दोनों विचारों पर में से एक पर निर्णय करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, और वो किस स्थिति में, जब मन में द्वंद्व होता है। तो इसका सही आंसर क्या बनेगा? Option D is correct answer. ठीक है, ऑप्शन डी द्वंद्व। ठीक है भाई, ये सही उत्तर है इसका। ओके, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। पदक्रम की दृष्टि से कौन सा वाक्य सही है? उसने पुस्तकालय खरीदा अपने मित्र का, ये अपने मित्र का यहां पर आ जाता, उसने अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा तो ठीक होता, ये गलत है। उसने अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा आ गया, दूसरे में ही आ गया है, तो ये बिल्कुल सही है। पुस्तकालय खरीदा उसने अपने मित्र का, नहीं भाई ऐसा आपने देखा ही नहीं है, ऐसा कोई वाक्य बनता है। अपने मित्र का पुस्तकालय खरीदा उसने नहीं, तो ध्यान रखना जो करता है वो पहले आना चाहिए। उसने अपने मित्र का, ये कौन है ये आपको ध्यान रखना चाहिए। ये तो जो है कर्म का विस्तारक है और ये कर्म है पुस्तकालय खरीदा। कार्य कौन सा किया है? पुस्तकालय खरीदने का कार्य किया है। तो सही आंसर क्या बनेगा? देखो कर्ता पहले आया, फिर कर्म आया और फिर क्रिया आई, तो ये क्रम बिल्कुल ठीक है, option B is correct answer. ठीक है, और ये अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर रहा, भोजनालय का सही संधि विच्छेद कीजिएगा। अरे इसका कौन नहीं कर देगा? हिमालय का अगर आप कर सकते हो, हिमालय का अगर आप कर सकते हो, विद्यालय का अगर आप कर सकते हो, विद्यालय का अगर आप कर सकते हो, तो ध्यान रखना शिवालय का आप कर सकते हो, शिवालय का आप कर सकते हो, संग्रहालय का आप कर सकते हो, संग्रहालय का आप यदि संधि विच्छेद कर सकते हो, तो भोजनालय का करने में क्या दिक्कत आ रही है भाई? भोजन भोजन और आगे है आल्य, आल्य। अब सुने, यहाँ पर कौन है? ए साहब है। यहाँ पर कौन है? आ है। और ए और आ मिलकर के क्या बनते हैं बता दीजिएगा? आ ही बनते हैं। तो देखना, भोजन का भोजन ना हो गया, किसके कारण? इस आ के कारण, न था ना हो गया, और बचा कौन है? लय का लय। ये कौन सी संधि में होता है? ये दीर्घ स्वर संधि में होता है। ये किस संधि में होता है? दीर्घ स्वर संधि में होता है। इस बात का भी आपको ख्याल रखना चाहिए। चलिए आज की कक्षा हम आज की कक्षा में इतने ही सवाल रखेंगे। आने वाली कक्षा में आपसे फिर बातचीत होगी, मुलाकात होगी। तब तक आप स्नेह देते रहिए, प्यार देते रहिए इस कक्षा को। आप सभी विद्यार्थियों से मिलकर बहुत अच्छा लगता है, आपके कमेंट पढ़ के बहुत प्यारा लगता है। इसलिए आप लगातार इस कक्षा को दे, देखते रहें, प्यार करते रहें, स्नेह करते रहें। हम आपके लिए रोज़ क्लासें लाते रहेंगे, रोज़ आपके लिए मेहनत करते रहेंगे। आप सबके सहयोग के लिए हम हमेशा तत्पर रहेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।